हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी Bihar post matric scholarship session 2022-23 के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सभी के लिए जो सबसे ज़्यादा जरूरी डॉक्यूमेंट है यानी कि Fee Receipt और Bonafide Certificate. वैसे तो सभी डॉक्यूमेंट्स जरूरी है, लेकिन हम इसे इसलिए ज़्यादा जरूरी कह रहे हैं क्योंकि अगर ये नहीं रहे तो आपको पैसा नहीं मिलेगा, आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं किया जाएगा। अगर आपका Fee Receipt और Bonafide Certificate में एक भी मिस्टेक पाया जाता है तो आपका एप्लीकेशन परमानेंट रिजेक्ट किया जा सकता है या फिर उसे होल्ड किया जा सकता है। और ये दोनों एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें लगभग सभी बच्चे गलती कर देते हैं, तो उसी लिए हमने सोचा कि आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दिया जाए कि अगर आप भी अपना Fee Receipt और Bonafide Certificate बनवाने जा रहे हैं या फिर बनवा लिया है तो आप उसे चेक कर लें कि आपका सही है या नहीं है, कैसे आपको बनवाना था, कैसे आपने बनवाया है, कहाँ से बनेगा, कैसे क्या करना होगा, ये सारे डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप करके इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही बेल बटन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी कोई ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट आए या फिर नई वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको कुछ सैंपल्स दिखाना चाहेंगे कि कैसे आपका Fee Receipt रहता है, कैसे आपका Bonafide Certificate रहता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने पिछले सेशन के एक छात्र से उनका डॉक्यूमेंट डाउनलोड करा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो सैंपल Fee Receipt है आपको ये पीएमएस के वेबसाइट पर ही मिल जाएगा, आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सैंपल Fee Receipt लिखा है, यानी कि ये सैंपल डॉक्यूमेंट है, लेकिन इस छात्रा ने इसी डॉक्यूमेंट पे अपना सारा डिटेल फिल करके इसे वेरीफाई करा लिया है। और ये जो आपका Bonafide Certificate है ये भी आपका एक सैंपल डॉक्यूमेंट है, लेकिन इस छात्रा ने इसे भी यहीं पे फिल करके इसे वेरीफाई करा लिया है। आपको क्या करना है कि अगर आपके स्कूल के पास ऐसा कोई Fee Receipt है, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ऐसा आपको एक येलो कलर का Fee Receipt मिलता है जब आप एडमिशन लेने जाते हैं, आप पैसा जमा करते हैं तो आपको एक रसीद काट के दिया जाता है जो कि येलो कलर का होता है और वो कुछ इस तरह से दिखाई देता है। अगर आपके पास ये रिसिप्ट है, आपका यहाँ पे कॉलेज का नाम पूरा शो कर रहा है, आपका कहीं भी इसमें कोई गलती नहीं है, यहाँ पे आपके स्कूल का सिग्नेचर और मोहर पाया जाता है, तो आप इसी Fee Receipt को अपलोड करेंगे। दोस्तों अगर आप ये Fee Receipt अपलोड करते हैं तो ये जल्दी वेरीफाई होता है, लेकिन अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप उस केस में इसी डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करा सकते हैं फिल कर, या फिर आपके कॉलेज के पास उनका एक अपना Fee Receipt का फॉर्मेट रहता है या फिर Bonafide Certificate का फॉर्मेट रहता है, तो आप उस फॉर्मेट को फिल करके वेरीफाई करा सकते हैं या फिर इसे वेरीफाई करा सकते हैं, या फिर आपके पास अगर ये वाला डॉक्यूमेंट है तो आप इसे अपलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही आप यहाँ पे Bonafide Certificate अगर आप देखेंगे तो यहाँ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा है to be printed on official letter pad of college या फिर इंस्टीट्यूशन, यानी कि ये कह रहा है कि आप इस फॉर्मेट को यानी कि इसे छोड़कर यहाँ से ऊपर जो इतना भी डॉक यहाँ पे है इन सभी को आप कॉलेज के पैड पे प्रिंट करा के उसे वेरीफाई करें।
या फिर आपके पास कोई इंस्टीट्यूट का लेटर वगैरह है, जो भी है जहाँ पे आपके यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नाम होना चाहिए ऊपर में या फिर कॉलेज का नाम। आपके पास अगर ऐसा फॉर्मेट है तो आप उस पर इस फॉर्मेट को प्रिंट करें और तब जाके आप इसे फिल करके वेरीफाई कराएं। तो आपके कॉलेज के पास मौजूद रहता है, अगर नहीं रहता है तो आप उस केस में इसे वेरीफाई करा सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इस छात्रा ने अपना कराया है और इन्होंने अपना फील किया था, इनका पैसा आ चुका है। अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहता है तो आप उस केस में इसे वेरीफाई करके अपलोड कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आशा करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो। अगर आपको इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप नीचे comment करिए और साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल बटन को दबा दीजिए ताकि जब भी कोई ऐसी नई अपडेट आए आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।